Morning friends, welcome to our channel Mr and Mrs Purohit. Mrs Purohit खाना खा चुकी हैं और अभी खा रहे हैं Mr Purohit. अभी थोड़ा लेट हो गया है, आज उनका थोड़ा काम था, वो बाहर गए थे, आने के बाद अभी खाना खा रहे हैं। आइए पूछते हैं आज वो क्या खा रहे हैं।
पनीर भरता और ये अंडा तरी, चिकन और 3 रोटी, बस हो गया।
अभी रोटी तो ख़त्म हो चुका है, हम दिखा रहे हैं, और रोटी खाएंगे
नहीं,
उसके बाद बस आज बहुत हो गया खाना ने, अभी डाइटिंग चल रहा है
अभी डाइटिंग चल रहा है। 3 रोटी सुबह और रात को 3 रोटी, बस हो गया, और कुछ नहीं।
बस।
बीच में ना वो नो ब्रेकफास्ट, नो कुछ भी नहीं।
देखिए उसके साथ प्याज भी खा रहे हैं, उसके साथ थोड़ा सा चटनी भी खा रहे हैं। हो गया रोटी ख़त्म, अभी ये सबको कंप्लीट कीजिए।
ये चटनी मेरे को बहुत अच्छा लगता है।
ये चटनी मैं आपको दिखाई थी, अभी दिखा रही हूँ, देखिए ये है इनका फेवरेट चटनी, ये है, और ये है वो, और ये है खाना। अभी ये खा रहे हैं खाना, प्रेशर में सीटी बज रहा है, अभी खाना भी बन रहा है, रात का तैयारी चल रहा है बोलिए तो। अभी खाना जल्दी जल्दी कंप्लीट करेंगे। ये क्या खा रहे हो?
हेल्दी फूड खाइए, सेहत ठीक रहेगा।
ठीक है, फिर अभी के लिए इतना, फिर रात में बात करते हैं, या कुछ काम करेंगे तो बात करेंगे। बाय। और ये मैं आ गई रूम का सफाई करने। एक्चुअली हमारा रूम जो है रोड साइड में ही है, और यहाँ पे ना दो दो बड़े खिड़की हमारे रूम में, और इसीलिए बहुत ही ज़्यादा डस्ट हो जाता है रूम में, तो डस्टिंग करना पड़ता है। तो इसीलिए मैं बोली इनको कि थोड़ा कर लेते हैं। आज हमारे घर में ऐसे भी कोई आने वाला है, मैं नेक्स्ट ब्लॉग में मिलवाऊंगी उससे, तो इसीलिए मैं थोड़ा सा साफ़ सफाई की और इसको cleaning की। तो देखिए ना ये वाला ना थोड़ा सा वही कॉलिन से ग्लास व्लास साफ़ किए, जो डस्ट जितना भी है सब सामान उसको निकालो फिर साफ़ करो। तो ये बोले ना मैं हेल्प करता हूँ और दोनों कर लेते हैं। और बेडशीट भी हो गया था, मैं 5-6 डेज़ 7 डेज़ के अंदर बेडशीट चेंज कर लेती हूँ, तो बेडशीट भी चेंज करेंगे तो उससे पहले थोड़ा डस्टिंग कर लेते हैं बोले। तो ये दूसरा वाला खिड़की की है, मैं इधर का की, और देखिए साफ़ कर रहे हैं। हम लोग काम करते करते भी तू तू मैं मैं हो जाते हैं, उसी में भी बहुत सारा डिस्कशन हो जाता है हम लोगों का। और मैं ना पानी थोड़ा गिरा दी तो इनके पैर में आ गया, तो बोले कहाँ से पानी आया, तो मैं बोली नहीं ऐसे पैनिक मत हो, मैं पानी वो पेड़ में देखिएगा, मैं बॉटल जो है ना उसे पानी थोड़ा दूंगी तो उसमें ना गिर जाता है। और ये इधर से साफ़ कर रहे हैं, इनको पता भी नहीं है।
खिड़की सब साफ़ किए, ये सब डस्ट निकाल दिए। उसके बाद मैं वहाँ पे भी साफ़ कर लूँगी। और ये खिड़की स्क्रीन में दे दी और इधर आ गई, इसको साफ़ कर रहे थे। तो मैं इनको बोली कि आप वहाँ से जाओ और मैं ये वाला सब रख देती हूँ और मैं कर देती हूँ, आप उधर थोड़ा जाके ऊपर में जो फोटोग्राफ्स है हम लोगों का साइड वॉल में, आप थोड़ा उसमें भी डस्ट जम जाता है तो आप उसको कर लो। ये देखिए खिड़की का पर्दा दे दे रहे हैं, ये सब पेड़ बाहर है। फिर मैं इनको भेजी उधर और मैं खुद जाके थोड़ा सा साफ़ की और फिर इसको रखी। अब भी कोई आया था शायद रूम में, मैं देखी उधर। और ये देखिए इसके बाद मैं यहाँ पे सब प्लांट्स को सेट करके रख दूँगी। ये सेट नहीं हो रहा था, मैं तो कंफ्यूज हो गई कैसे रखी थी जो सेट नहीं हो रहा है। उसको फिर सीधा करके एडजस्ट करके रखी। बहुत अच्छा लगता है ये वाला मनी प्लांट जो हम रखते हैं, बहुत ही सुंदर लगता है। उसको यहाँ पे रख दी, बाकी सब प्लांट्स जो है उसको सेट करके मैं रख दी, इधर उधर करके सब प्लांट्स को रख दूँगी। उसके बाद स्क्रीन को बंद कर दूँगी। देखिए ये मनी प्लांट है और ये जो छोटा सा मनी प्लांट है ग्लास में, उसको भी रख दी उधर। इसको थोड़ा साफ़ करूँगी, डस्ट हो गया था, उसको नहीं किए थे। उसके बाद स्क्रीन में दे दी। देखिए ये इधर पूरा डस्टिंग कर रहे हैं, जितने फ़ोटोग्राफ्स हैं जो भी हैं ऊपर चढ़ के ये सब कर रहे हैं। मैं उधर से जो मैला के नीचे गिरा था सब झाड़ू करके ले आ रही हूँ। दोनों हस्बैंड वाइफ मिल के कुछ भी काम करें ना तो बहुत अच्छा लगता है, वो काम जल्दी भी कंप्लीट हो जाता है। और ये देखिए ये कारपेट जैसे निकाल दिए, मैं वहाँ से झाड़ू करके ले आई, ठीक है ना। ऐसे करके करने से क्या होता है, दोनों के अंदर आप खिटपिट भी कुछ किचिर मिचिर करोगे ना दोनों के अंदर, तब भी अच्छा लगता है वो सब चीज़। दोनों दोनों को सपोर्ट करना चाहिए, कोई भी काम हो, खाली डस्टिंग बोल के नहीं, कुकिंग में भी। पर मेरे हस्बैंड को कुकिंग आता नहीं है। एक बार जो मटन किए थे ना वो ऐसे ही स्पेशल कुक कभी कभी ऐसे ही करते हैं। और ये मैं झाड़ू करके इधर सब ले आई। और ये बोले कि बेडशीट मैं गिराऊंगा तो मत गिराना। उससे पहले ये साइड से भी जितना भी कचरा था वो बोले कि दे मुझे, मैं ले आता हूँ उधर से। आराम से बैठ के उठा उठा के पूरा साफ़ करते हैं। साफ़ सफाई इनको बहुत पसंद है। थोड़ा सा डस्ट हो गया, कुछ हो गया, इनको बहुत बहुत गुस्सा आता है। उसके बाद देखिए बेडशीट को अच्छे से गिराते हैं। मुझे तो आता नहीं है एक्चुअली, मेरा बैक पेन भी है ना, मैं बोली थी आपसे, तो मैं ऐसे झुक के कर सकती नहीं हूँ। और ये जो हमारा गद्दा है ना, ये बहुत हैवी है, तो मैं नहीं करती, ये ही करते हैं। बेडशीट चेंज करते हैं या बेडशीट रोज़ का क्लीनिंग बेड का कभी कभार मैं करती हूँ, लेकिन 80% ये करते हैं और बहुत अच्छे से करते हैं। और इनका जो जैसे ये करते हैं ना, वो मुझे भी बहुत पसंद आता है, किसी को भी पसंद आएगा, एकदम नीट एंड क्लीन। मैं नहीं करती उतना बेडशीट। देखिए चारों तरफ से कैसे करके। और ये हमारा किंग साइज़ बेड है, तो मैं किंग साइज़ से भी बड़ा वाला बेडशीट लाती हूँ, क्योंकि इनको पसंद नहीं बेडशीट साइड से खुल जाए।
और ये पिलो कवर अभी चेंज करेंगे। देखिए मैं पिलो के अंदर और एक पिलो कवर डाली हूँ ताकि पिलो ख़राब ना हो, और ये परमानेंटली रहता है कवर टाइप का। उसके ऊपर जो बेडशीट का कवर है हम वही डालते हैं। इसको अभी रख देंगे, बेडशीट भी निकाल दिए, अभी रूम उसके बाद क्लीन हो जाएगा। ये इधर कर रहे थे, मैं बैठी नहीं थी, आप नहीं सोचना कि मैं कुछ नहीं कर रही थी। मैं पीछे तरफ जो ड्रेसिंग टेबल एरिया है उसको साफ़ कर रही थी उस बाय the time, और बाकी सब जगह थोड़ा डस्टिंग कर रही थी। इसको आराम से करते हैं और अच्छे से करते हैं पूरा। हस्बैंड लोगों को ये सब काम भी थोड़ा करना चाहिए, अच्छा लगता है वाइफ लोगों को। ये देखिए हमारा बेडरूम पूरा सेट हो गया, क्लीन हो गया। अभी थोड़ा सा पिक देख लीजिए। ये वाला देखिए, मैं ये वाला डस्टिंग कर रही थी इधर, मैं कर चुकी हूँ करीब करीब सब डस्ट। यहाँ से मैं जो अपना थोड़ा बहुत क्रीम है जो मैं यूज़ करती हूँ, कुछ पेंसिल्स यूज़ करती हूँ, वो सब मैं यहाँ पे रखती हूँ। मैं क्लीन कर ली थी। और ये हम चले कहाँ बोलिए, शॉपिंग। ये करीब 8 बज गया था, तो मैं आके अब हमारा जो लिविंग रूम है वहाँ पे बैठी। हाय, अभी देखिए हमारा लिविंग रूम कैसा लगा बोलिएगा। चलिए अभी चलते हैं मार्केट। और ये मार्केट पहुंच भी गए। ये पतंजलि शॉप में आए हैं। यहाँ से मैं थोड़ा सा ओट्स देख रही हूँ, मुझे ओट्स लेना था। मैं ओट्स को मॉर्निंग में हम लोग ब्रेकफास्ट करते हैं, थोड़ा चिल्ला टाइप का बनाते हैं, उपमा भी बना लेते हैं, ओट्स से स्मूदी भी बनाते हैं, अच्छा लगता है मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट में लेने से उसे। और देखिए, और यहाँ पे शॉप में घूम रहे थे और शॉप तो पूरा खाली है, कुछ तो है नहीं उतना ज़्यादा। जो कुछ मिला यहाँ से ले आए। उसके बाद ना हमें दूसरा वाला शॉपिंग मॉल जाना पड़ा क्योंकि यहाँ पे सब चीज़ अवेलेबल नहीं था। तो ये कोकोनट ऑयल भी लाई हूँ, कुकिंग वाला, अच्छा होता है मतलब बॉडी के लिए बोल के। और ये देखिए शॉप सब खाली है, कुछ नहीं है, मसाला भी सारा अवेलेबल नहीं है। हाँ, यहाँ से ना मैं मैगी भी लाई, रामदेव जी का जो पतंजलि का मैगी होता है ना, आटा नूडल्स, वो अच्छा रहता है मैदे वाले नूडल्स से, वो भी मैं लाई हूँ। और उससे तो अच्छा ही है मैदे वाले, मतलब नूडल तो वैसे अच्छा नहीं है बच्चे लोगों के लिए, पर मैदे वाले नूडल्स से आटा वाला तो अच्छा ही है, सबको ही पता है ये वाला। तो यहाँ से जितना कुछ लेना था मैं ले ली। उसके बाद हम चले कहाँ पे, देखिए आ गए ये अभी फटाक से।
रिलायंस शॉपिंग मॉल। तो यहाँ पे आ गई मैं, थोड़ा डब्बा देख रही थी कैसा है। एक्चुअली देखने से क्या होता है ना कि बाद में लेने से वो पता चलता है, हाँ इसका प्राइस ये है, इस टाइप का मिल रहा है। तो मैं देख रही थी। फिर आगे गई, जो मुझे लेना था वो लेने के लिए मुझे यहाँ से थोड़ा सा कॉफ़ी चाहिए था, नेस्कैफ़े का जो बड़ा वाला बॉटल आता है वो मैं ली। ग्रीन टी लेना था और यहाँ से फ्रोज़न मटर और आपका जो फ्रोज़न कॉर्न होता है ना, स्वीट कॉर्न, वो वाला ली। फ्रूट सब अच्छा नहीं था, सब सड़ गया था जैसे दिख रहा था, सूखा सूखा। ये यहाँ से ले लिए। ये सेक्शन जो है ना बिस्किट ऊपर आ गए हैं, ये ऊपर का सेक्शन है, यहाँ पे बिस्किट और बाकी जो सामान था यहीं पे मिला। यहीं से कॉफ़ी भी लिए, ग्रीन टी भी लाई हूँ। उसके बाद ताजमहल का जो टी होता है ना, ताजमहल, वाह ताज, वो वाला टी भी लाई हूँ। बहुत दिन बाद दिखा मुझे, वहाँ पे मिल नहीं रहा था तो वो वाला लाई हूँ। और मुझे बहुत अच्छा लगता है, वो छोटे छोटे बैग्स में आता है ना, टी बैग में, तो अच्छा लगता है। और फिर यहाँ से आगे गया, दिखाती हूँ आपको घुमा के। मैं इनको बोली आप शूट करो, मैं सामान ले रही हूँ, वरना देरी हो जाएगा, क्योंकि अभी 8:30 9 बज गया था। और ये है बॉर्नवीटा, देखिए बाबू के लिए एक बॉर्नवीटा भी लाई। उसके बाद ये वाले सेक्शन में है आपका बिस्किट, बहुत सारा बिस्किट्स हैं। शुगर फ्री बिस्किट एक लाई। ये मोबाइल पकड़ के शूट कर रहे थे और मैं उधर सब देख रही थी मार्केट, शर्ट पैंट, बहुत सारा कुर्तीज़, गर्ल्स किड्स लोगों के लिए भी बहुत सारा मतलब क्लॉथेस अवेलेबल हैं, पर हम कुछ ला। उसके बाद मैं लास्ट में थोड़ा सा जो सामान लेना था वो साइड में जाके, तो ये देखो अपने से कैसे मस्ती कर रहे हैं, बॉल देख रहे हैं, इनका बॉल फेवरेट है ना फुटबॉल, तो उसको देख रहे हैं आके, मस्त कितना सारा कलरफुल है, अच्छा लगता है ना ऐसा सब चीज़ें देखने से। उसके बाद हम लोग यहाँ से बाकी जो सामान था ले, ये आके मेरे साथ मस्ती करेंगे अभी देखिएगा, कैमरा लाके मेरे मुंह के पास रख दे रहे हैं। <laughs> और ये हम नीचे आ गए हैं, देखिए ये नीचे सेक्शन में वेजिटेबल्स हैं। मैं तो कभी नहीं लाती यहाँ से वेजिटेबल, पता नहीं मुझे अच्छा ही नहीं लगता, फ्रेश नहीं लगता, पता नहीं क्यों। पर वेजिटेबल्स सारे अवेलेबल हैं, बहुत सारे फ्रूट्स हैं। ये देखिए इधर है भी वेजिटेबल कितने सारे। हम सोचे थे कि स्वीट पोटैटो थोड़ा लाएं, पर वो भी भूल गए। और इधर आ गई हूँ मैं थोड़ा सा, ये मैं शूट कर रही थी तो ऐसे ही देखिए पार्ले जी गर्ल अच्छा लगता है ना, पार्ले जी बचपन में हम लोग देखते थे तो अच्छा लगता था पार्ले जी गर्ल। अभी ना वो एज, उनको बहुत एज हो गया है, उसी के बारे में मैं बात कर रही थी इनके साथ। इसी के साथ ही आज का ब्लॉग को यहीं रखते हैं। अगर आज का ब्लॉग अच्छा लगा तो आप लोग लाइक कर दीजिए और शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जो लोग सब्सक्राइब किए हैं thank you, जो लोग नहीं किए हैं PLEASE कर लीजिए। ठीक है फिर ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट ब्लॉग में फिर मिलेंगे, बाय।